नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर हिंदी का टेस्ट लगाएंगे, तो चलते हैं स्टार्ट करते हैं। और आप लोग बता दीजिए कि आपको आवाज़ आ रही है हमारी साहब, आवाज़ आ रही है तो हम लोग स्टार्ट करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए आपसे पहला क्वेश्चन कर आपसे, ऊहा पोह का पर्यायवाची है। ऊहा पोह का पर्यायवाची, देखो ऊहा पोह का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है दुविधा, है ना। और दुविधा का अगर देखा जाए इसका जो पर्यायवाची होगा वो क्या होगा, तो यहाँ पर यहाँ पर सही जवाब बिल्कुल राइट है, आंसर आपका बी हो जाएगा असमंजस। तो ऊहापोह का पर्यायवाची हो जाएगा असमंजस, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि किस शब्द में अति उपसर्ग लगा है, किस शब्द में अति उपसर्ग लगा हुआ है। जवाब देते चलिए सभी लोग साथ में जल्दी जल्दी। अच्छा, अति उपसर्ग यहाँ पर बिल्कुल सही है। आपका जो अति उपसर्ग लगा है वो आपके ऑप्शन आपका ए, क्यों? क्योंकि अति धन उत्तम लिखेंगे ना, अति धन उत्तम तो आपका बन जाएगा अति उत्तम। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, यहाँ पर आपका अति उपसर्ग लगा है। उपसर्ग मतलब होता है पहले, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि गंगा हिमालय से निकलती है, वाक्य में रेखांकित शब्द में कारक, अर्थात ये जो से आपका है यहाँ पर इस अनुवाद के अनुसार से तो कौन सा अर्थ हो जाएगा। देखो गंगा हिमालय से निकलती है अर्थात अलग हो रही है, बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर आ रहा है सभी का। राइट आंसर आपके यहाँ पर सी हो जाएगा, अपादान कारक। ठीक है, अपादान कारक हो जाएगा क्योंकि गंगा कह सकते हैं हिमालय से निकल कर आ रही है, है ना, अलग हो रही है। चलिए अगला बताइए, नृप नीचे दिए गए विकल्पों में से किस शब्द का समानार्थी शब्द है। नृप, नृप आप लोगों ने यहाँ पर कोई भी नाटक देखते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आप देखते हैं कि नृप मतलब राजा को बोलते हैं, और राजा को बोलते हैं क्या, बिल्कुल सही है, भूप और महीप। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नृप का आपका जो समानार्थी हो जाएंगे भूप और महीप हो जाएंगे, बिल्कुल ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। बिल्कुल सही है, तैयारी आपकी अच्छी हो चुकी है। चलिए यहाँ पर आपको बस रिवीजन की ज़रूरत है। चलिए अगला बताइए यहाँ पर कि नीचे दिए गए शब्द के लिए अर्थ व्यंजक चार चार विकल्प दिए हैं, सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ व्यंजक विकल्प चुनकर लिखिए। यहाँ पर आपसे कह रहा है गयंद का जो आपका अर्थ होता है क्या होता है, गयंद का अर्थ बताइए भाई, यहाँ पर गयंद का अर्थ क्या हो जाएगा। कंफ्यूजन है, काफ़ी बच्चे स्किप कर रहे हैं, इसका इसका मतलब है जवाब हमें बताना पड़ेगा। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, बड़ा हाथी। याद रखिए गयंद का जो आपका अर्थ होता है आपका बड़ा हाथी होता है, अर्थात हाथी होता है या कह सकते हैं आपका बड़ा हाथी। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, सही है। चलिए अगला है मूढ़ चेता का अर्थ क्या होगा। मूढ़ चेता का अर्थ जवाब देते चलिए सही सही। मूढ़ चेता, देखो मूढ़ चेता का अर्थ होता है आपका मूर्ख, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, मूर्ख होता है। ठीक है, चलिए अगला है प्रायोगिक का अर्थ क्या हो जाएगा। यहाँ पर प्रायोगिक का अर्थ क्या होता है, प्रयोग, प्रायोगिक का अर्थ क्या होता है? पहला होगा क्या कि जिसका प्रयोग कई वस्तुओं के लिए किया जाए? नहीं। चलिए ऑप्शन आपका बी हो जाएगा इसका, जिसका पहले प्रयोग किया जा चुका है उसे बोलते हैं प्रायोगिक, प्रायोगिक। ठीक है, प्रयोगशाला में होता है ना, प्रायोगिक करते प्रयोग करने के बाद ही आपका कोई निष्कर्ष निकलता है तो प्रायोगिक बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपका बी। अगला दिया है कि प्रश्न संख्या के आठ और नौ में आपको दिया गया है विलोम शब्द आपको देखना है। विलोम शब्द हमने आपको बताया था पिछली वीडियो में आपको क्वेश्चन मिला था कृतज्ञ। कृतज्ञ का विलोम क्या होता है? बिल्कुल सही है, सभी का जवाब आ रहा है। ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा कृतज्ञ। ठीक है, कृतज्ञ का विलोम होता है कृतज्ञ, ऑप्शन राइट आपका सही है, ये नंबर आपका हो जाएगा। अगला है संकीर्ण का विलोम क्या होगा? संकीर्ण, देखो संकीर्ण का जो विलोम हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सही है, बिल्कुल सही, ऑप्शन राइट आपका सही हो जाएगा, विकीर्ण हो जाएगा। ठीक है, चलिए सभी के जवाब आ रहे हैं, तैयारी आपकी अच्छी हो चुकी है, बस थोड़ा और ज़रूरत है आपकी। तीन रुबाइयाँ के रचनाकार कौन है? तीन रुबाइयाँ, तीन रुबाइयाँ के रचनाकार, काफ़ी टफ हो सकता है ये प्रश्न आपके लिए। तो राइट आंसर यहाँ पर बता दें, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन के आपका है तीन रुबाइयाँ रचनाकार। ठीक है, हरिवंश राय बच्चन। चलिए अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि अर्थ के अनुसार आपको यहाँ पर खाली स्थान भरना है कि कुल भेद होते हैं, अर्थात अर्थ के अनुसार संबंध बोधक अव्यय के आठ भेद होते हैं। यहाँ पर अगर आप आठ भर देते हैं तो आंसर आपका राइट हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार आपका मिला है? तो यहाँ पर बताइए भाई, सही है, कुछ बच्चों का ही जवाब आ रहा है, क्या बात है यार, नहीं रहा है। चलिए ऑप्शन राइट आपको बता देते हैं, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, कितनी नावों में कितनी बार ये आपका मिला है अज्ञेय को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। ठीक है, चलिए शांत रस का स्थायी भाव बिल्कुल सही है, पहले इसी बच्चों ने जवाब दे दिया है। चलिए शांत रस के स्थायी भाव क्या हो जाएगा? ऑप्शन राइट आपका ये निर्वेद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निर्वेद हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, उच्चावास का सही संधि विच्छेद। उच्चावास का सही संधि विच्छेद, यहाँ पर जवाब आ रहे हैं सभी के। चलिए यहाँ पर किसी का नंबरिंग डालते जाइए भाई, नंबर डालते जाइए और इसके बाद नंबर के ऑप्शन आप डालते जाइए, तभी हमें समझ में आएगा। चलिए चौदह का ऑप्शन राइट आपका सही है, बिल्कुल सी नंबर आपका उच्चावास का संधि विच्छेद हो जाएगा उद्धन श्वास। ठीक है, ये आपका हो जाएगा सी नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन है, योगदान में कौन सा समास है? योग के लिए दान, अर्थात क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर आपका है बी नंबर, तत्पुरुष समास। सही है, बिल्कुल योगदान में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है, याद रखिएगा। ठीक है, चलो अगला अगला पॉइंट है, बहिर्मुखी शब्द में कौन सा उपसर्ग है? इसमें बच्चे गलती करने के चांस हैं, देखते हैं यहाँ पर।
बच्चे गलती करते हैं नहीं। बहिर्मुखी शब्द में कौन उपसर्ग है? देखो इसे तोड़ेंगे तो बहिर और मुखी निकलेगा, है ना। तो इसका मतलब है कि इसमें आपका ये रा जोड़ा है, ये आ जाएगा, इसका आंसर आपका ए हो जाएगा बहिर, ठीक है। चलिए अगला है, मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पत्रिका है? मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पत्रिका है? देखो टाइम वेस्ट मत करिए, थोड़ी स्पीड में हम लोग रहेंगे, ठीक है। मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पत्रिका है? सत्रह का ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी हो जाएगा, द्विवेदी युग के, ठीक है, द्विवेदी युग का हो जाएगा, बिल्कुल राइट है, शाबाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का चयन करना है यहाँ पर। देखिए आपका पहला वाक्य पॉइंट कह रहा है ए नंबर कि यह काम मैं आसानी सहित कर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं, सहित वर्ड लगाने की जरूरत ही नहीं थी। यह काम मैं आसानी से कर सकता हूँ, बिल्कुल राइट आंसर आपका बी है, यह काम मैं आसानी से कर सकता हूँ, सही है ना। चलिए बिल्कुल राइट है। चलिए अगले क्वेश्चन को आते हैं। यहाँ पर अब थोड़ी बच्चों को मुश्किलें बढ़ जाएंगी इस प्रश्न पर कि क्या मिलाया जाए क्यों नहीं मिलाया जाए। आपका समय चाहिए, आप समय ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन जवाब बिल्कुल सही देना। कर आपसे कुल मिलाकर आत्मरक्षा की रपट, तो यहाँ पर अगर देखा जाए कि ये जो आपका नंबर है ये तो आपका ये पहले स्थिर रहता है, है ना, ये तो आपका सिक्स वाला अपनी जगह ही रहेगा। अब परिवर्तन हुआ है उसको देखना है। कह आपसे देखो अगर इसे हम लोग यहाँ पर दो नंबर में ले दें, ठीक है, फिर इसके बाद के मामले में महिला आयोग की रपट, यहाँ पर अगर इसे हम लोग तीन नंबर में ले लें, ठीक है, फिर इसके बाद रा को अगर हम लोग यहाँ पर चार नंबर में ले लें, है ना, तो आपका जो बच्चा है ये छात्रों को आत्मरक्षा के लिए सुरक्षा के तरीकों में निपुण किया जाता है, इसको अगर हम लोग यहाँ पर पाँच नंबर ले लें। अब यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः को मिला लीजिए, अब आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है, आंसर आपका इस प्रकार से आएगा, ठीक है। कुल मिलाकर आत्मरक्षा, आत्मरक्षा के मामले में महिला, महिला की रपट तथा पुलिस कर्मियों की, पुलिस कर्मियों की बातों से यही निष्कर्ष सामने आता है कि, कि छात्रों को आत्मरक्षा के लिए सुरक्षा के तरीकों में निपुण किया जाता है, ठीक है। सी नंबर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया है, इसको भी आपको मिलान करना है। देखते हैं भाई इसका मिलान सही कर पाते हैं या नहीं। चलिए समय आपके लिए हम एक मिनट दे दे रहे हैं, इन प्रश्नों में समय लगता है मिलाने में, है ना। चलिए पहला आपका देखो, पहला स्थिर कर लिया करो, इसका पहला स्थिर कर लिया है ना, क्योंकि ये तो आपका अपनी जगह है ही फिक्स है। सिक्स वाला भी अपनी जगह आपका फिक्स हो गया है। अब यहाँ पर देखना कहाँ से स्टार्ट किया जाए, कहाँ से ना स्टार्ट किया जाए, ठीक है। देखो अगर यहाँ पर हम लोग कि तब चेतक के समानांतर एक और बीमारी थी गौसी तला, देखो अगर इसे दो नंबर कर लिया जाए, ठीक है, और प्रायः यह रोग धान के खेतों में गाय के थनों में होता है। अगर इसको हम लोग यहाँ पर तीन कर दें, है ना, तीन कर दें, आम धारणा है बीमारी, अगर इसे हम चार कर दें और अगर हम यहाँ पर इसको पाँच कर दें, ठीक है। अब अगर क्रम से अगर आप देखा जाए तो आपका बन जाएगा आंसर। देखिए बीस वाले में बी वाला आपका यहाँ पर हो जाएगा या वा रा, या वा ला रा, ये क्रम आपका आएगा इस प्रश्न का जवाब, ठीक है। इस क्रम से आपका बनेगा, आसानी से आप कर सकते हैं कि तब चेचक के, चेतक नहीं था सॉरी, तब चेचक के समानांतर समानांतर एक और बीमारी थी गौसी लता, गौसी तला, गौसी तला। प्रायः यह रोग गाय के थनों में होता है, होता है। आम धारणा थी कि बीमार गाय का दूध पीने वाला पीने वाला इसका शिकार हो जाता है और उसके हाथों में छोटे घाव व फुंसियाँ हो जाती हैं, इस प्रकार से होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन कि वीर या आहला किस जात का छंद है? वीर या आहला किस जात का छंद है भाई? तो ये आपका हो जाएगा किसका, इक्कीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल राइट है। यहाँ पर मात्रिक छंद है, याद रखिए। ये आपका वीर या कह सकते हैं आला जो आपका है वो आपकी किस जात का है, तो मात्रिक के अंतर्गत आता है, ठीक है, मात्रिक के अंतर्गत ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। चलिए अगला है, मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। यहाँ पर देखते हैं इसका जवाब अगर बच्चे देते हैं इसका मतलब तैयारी आपकी ठीक ठाक है। चलिए जवाब दीजिए। यहाँ पर किसी का जवाब पूर्ण भी आ रहा है, आसन्न भी आ रहा है। अच्छा देखो कह रहा है मैं खाना खा चुका हूँ, इसका मतलब है खाना खा चुका हूँ, इसका मतलब क्रिया अभी अभी हुई है। जब क्रिया अभी होती है उसका आसन्न का मतलब होता है बिल्कुल पास, जब क्रिया पास में होती है उसे आसन्न भूत कहते हैं। सी ऑप्शन होगा इसका, ठीक है। चलिए अगला है, सुमित सो रहा है, वाक्य में क्रिया का भेद बताइए। सुमित सो रहा है, देखो हमने आपको बताया था कि आ, मतलब कि क्या, हमने एक वर्ड बताया था क्या, क्या खाता है, है ना, क्या सोता है। देखो क्या खाता है इसका मतलब कुछ ना कुछ तो खा ही रहा होगा। क्या सोता है, कुछ आंसर निकलेगा? नहीं निकलेगा ना। जब नहीं निकले इसका मतलब आपको अकर्मक क्रिया होती है, ठीक है, आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि भाषा की सबसे छोटी इकाई, सभी का जवाब पहले से ही ऑलरेडी आ चुका है। भाषा की सबसे छोटी इकाई आपकी वर्ड होती है डी नंबर, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बिल्कुल सिंपल, स्वर स्वर संधि कितने भेद होते हैं? तो स्वर संधि के आपके भेद होते हैं पाँच, ठीक है, कितने होते हैं? पाँच। अब इसको क्रम से कैसे रटा जाए ये बच्चों कंफ्यूजन होता है। तो आपको हमने समास पढ़ाया है, पढ़ाया है, ठीक है। तो देखो एक ट्रिक बता दे रहे हैं, द्विगु समास जानते हैं और अयादि संधि जानते हैं, जानते हैं ना अयादि, तो आना लिखकर इसे हुआ कर दीजिए, अब आपके बन जाए दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और दीर्घ संधि। इस प्रकार से एक ट्रिक भी आपकी बन जाएगी, आप क्रम से याद कर पाएंगे, ठीक है। तो ये पांच आपकी संधियां होती हैं, सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अति मलिन वृषभानु कुमारी अधोमुख रहित ऊधव उरध नहीं चितवहि जो गतहारे थकित जुआरी छूटे चिहुर बदन कुमिलाने, जो नालिनी हिमकर सी मारी। देखो हमने बताया कुछ आपके प्रश्न होते हैं जिनको आपको छोड़ना ही पड़ेगा, है ना। इसका जवाब आपका होगा वो आपका है, देखो श्रृंगार रस है लेकिन कौन है, विप्रलंब श्रृंगार है, ठीक है, विप्रंग, क्योंकि यहाँ पर कह सकते हैं कुमलाने भी आपको दिया है, ठीक है, तो कह सकते हैं कि थकित भी है, तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं आपका विप्र रूप में होगा, इस प्रकार से सी नंबर आपका विप्रलंब श्रृंगार होगा, ठीक है। अगला है गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा, जवाब दीजिए सभी लोग भाई, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होता है, गीदड़ का स्त्रीलिंग। तो यहाँ पर किसी के भैया गीदड़ी, गीदड़िया, गीदड़ी, देखो आंसर आपका होगा सी नंबर गीदड़ी। गीदड़ का गीदड़ी होता है ना कि गीदड़नी, ठीक है, गीदड़ी होता है सी नंबर। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बहुवचन है। हमने आपको हमेशा बताया है कि कुछ आपके शब्द ऐसे होते हैं जो हमेशा आपके बहुवचन में प्रयोग होते हैं, है ना, और हमेशा बहुवचन में प्रयोग होने वाला आपका ये शब्द कौन सा है, आपको मिल गया होगा, सही है, बिल्कुल ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर कौन सा, बी नंबर प्राण। देखो उसके प्राण निकल गए, है ना, तो इस प्रकार से आपका बी हो जाएगा प्राण। चलिए संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? उनतीस का जवाब ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा विशेषण। देखो विशेषण क्या होता है? संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। और अगर बोलें कि विशेषण की भी विशेषता बताने वाले, तो विशेषण की विशेषता बताते हैं विशेष से, है ना। चलिए निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो इसका जवाब दीजिए, सभी के जवाब आना चाहिए, बहुत ज़्यादा टफ पेपर आपका आज नहीं है, ठीक है। निश्चयवाचक सर्वनाम आपका कौन सा है? तो आपका देखो यह, यह जो आपका है निश्चय, जैसे मान लीजिए कि यह जो सामने घर है मेरा है, है ना, तो इस प्रकार से निश्चय हो गया ना कि है तो है, है ना, इस प्रकार से डी हो जाएगा। चलिए अगला कि वर्तनी की दृष्टि कौन सा शब्द सही है? यहाँ पर ज्योत्सना लिखा है और ज्योत्सना हमने बहुत बार आपको पढ़ाया है। ज्योत्सना कौन सा राइट हो जाएगा भैया? ज्योत्सना। चलिए ऑप्शन राइट सही है बिल्कुल, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ज्योत्सना इस प्रकार से लिखते हैं बी नंबर। चलिए घ का उच्चारण स्थान बताइए। घ का उच्चारण स्थान आपने कह सकते हैं वर्णमाला पढ़ा होगा, वर्णमाला में हमने आपको बताया भी था कि वर्णमाला में आपके कह सकते हैं जो का वर्ग होता है का खा गा घा, ये होते हैं कंठ वर्ण, ठीक है, कंठ वाले, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, ठीक है, गले का प्रयोग इसमें ज़्यादा होता है। चलिए कह रहे हैं आपसे काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? देखना है कि इस प्रश्न का जवाब सही आता है या नहीं, और काफ़ी बच्चे गलती करेंगे इसमें। काम का नाम बताने वाले शब्दों को देखो क्रिया, क्रिया से ही पता चलता है ना काम हो रहा है, है ना, सी नंबर आपका होगा। चलिए भाई थोड़े से और मेहनत करिए। अगला है का खा गा घा, का खा गा फा में कौन सा उर्दू से लिया गया है? इनमें से कौन सा वर्ण है जो आपके उर्दू से लिया गया है? उर्दू से।
उर्दू से। चौंतीस का जवाब देखो, उर्दू कह रहा है ना कि फारसी कह रहा है, उर्दू कह रहा है ना। चौंतीस का जवाब। चलिए कुछ ही बच्चों का जवाब आ रहा है, यहाँ पर किसी का फा आ रहा है, किसी का खा। देखो राइट आंसर आपका चौंतीस का कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर खा नंबर जो आपका खा है, ठीक है, ये आपका उर्दू से लिया गया है, ठीक है। अगला है, जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? चलिए कुछ बच्चों का जवाब पहले से आ चुका है, बहुत सब बस मेहनत करते हो इसका मतलब। डेली वीडियो देखोगे तो पता आपको पक्का है, फ़ायदा मिलेगा ही। तो इनको हम क्या बोलते हैं? अक्रांत बोलते हैं, ठीक है। सी नंबर आपका हो, डी नंबर आपका हो जाएगा अक्रांत। जिन शब्दों के अंत में आता है उन्हें अक्रांत कहते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन आपको गद्यांश है, और गद्यांश को हमने बताया कि गद्यांश में पहले प्रश्न पढ़ लिया करिए, हो सकता है उसका जवाब आपको आता हो। चलिए जैसे आपको दिया सजीव भाषा का क्या अर्थ है? सजीव भाषा मतलब होती है जो गतिमान होती है, इसका आंसर आपका डी होगा। देखो गद्यांश है, आपको बोला है कि गद्यांश को हम पर्सनल आपको सॉल्व करा देंगे, ठीक है। तो आपको हम फोकस करा दे रहे हैं, थोड़ा कह सकते हैं कि जीएस के मामले वाला आपका ये कह सकते हैं गद्यांश है, इस हिसाब से आंसर बता देते हैं, इस पर फोकस नहीं है, आपके खाते में चार नंबर हम आपको जोड़ दिए हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको दो देखो कितने क्वेश्चन आपके हैं, छत्तीस से चालीस हैं, तो ये आपके जो पाँच नंबर है इनको आपको हम दे दिया है। लेकिन बता दें शब्द ग्रहण दोष क्यों नहीं होता है, गुण कैसे होते हैं। सैंतीस का जवाब आपका ए हो जाएगा, क्योंकि शब्द भंडार भाषा की समृद्धि का परिचायक है। ये जीके के जैसे आपके क्वेश्चन है, जैसे कि दिया हिंदी में प्रचलित अंग्रेजी शब्द कहे जाएंगे। आप बताइए, तो हमने आपको बताया ही है ना, जरूरी है कि गद्यांश से क्वेश्चन है, ऐसे भी आ गया है ना। तो हिंदी में प्रचलित जो आपके अंग्रेजी शब्द कहे जाते हैं, देखो हिंदी में प्रचलित अंग्रेजी शब्द कहे जाते हैं वो आपके कह सकते हैं विदेशी भाषा के आ जाते हैं, है ना, आते हैं ना। जो कह सकते हैं हिंदी में प्रचलित अंग्रेजी शब्द कहे जाते हैं उन्हें हम विदेशी कहते हैं, क्योंकि विदेशी आए कहाँ से, विदेशी तो आए हैं। मान लो स्टेशन बोल दिया, अंग्रेजी शब्द है ना, और अंग्रेजी शब्द कैसा है, विदेशी शब्द है, है कि नहीं है? तो आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए ह्रास का अर्थ क्या होता है? ह्रास, ह्रास का अर्थ क्या होता है, जवाब दीजिए। चलिए कुछ बच्चों को जवाब आ रहा है। चलिए ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा क्षति, याद रखिएगा ह्रास का मतलब होता है क्षति, कमी, है ना, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। चलिए अगले, ज्यों ज्यों हिंदी का प्रचार बढ़ेगा त्यों त्यों क्या होगा भैया? ज्यों ज्यों हिंदी का प्रचार बढ़ेगा, सर बताइए क्या होगा? चालीस का ऑप्शन, ज्यों ज्यों हिंदी का प्रचार बढ़ेगा नए शब्दों का आगमन होगा। सी नंबर आपका हो जाएगा नए शब्दों का आगमन, ठीक है, बढ़े। चलिए इनमें से किस बोली का बिहारी हिंदी से संबंध नहीं है? देखो बिहारी में आपके आती है मगही, मैथिली, भोजपुरी, लेकिन अवधी नहीं आती है, अवधी आपकी आती है पूर्वी हिंदी में, ठीक है, समझ में आ गया ना, बिल्कुल सही है, हम समझ रहे हैं आपकी ट्रिक काम कर रही है एबीसी वाली। चलिए आंसर आपका ए हो जाएगा, ठीक है। दक्षिण का विलोम शब्द बताइए, सभी का जवाब आना चाहिए। दक्षिण का विलोम, दक्षिण का विलोम क्या होता है भाई? दक्षिण का विलोम, तो दक्षिण का विलोम होता है वाम, क्या होता है? वाम, ठीक है। देखो पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, और उत्तर को हम बोलते हैं वाम, इस प्रकार से आपको हो जाएगा सी, है ना। अगला है कि शुद्ध वर्तनी के चयन कीजिए, इसका तो जवाब दे ही सकते हो भाई, नहीं दे सकते हो? दे सकते हो, चलो फिर दो। फिर शुद्ध वर्तनी का चयन आपका है, तो डी नंबर आपका हो जाएगा भाई। देखो किसी का सी नंबर भी आ रहा है, ऐसा क्या है? बर्तन ऐसे लिखा जाता है, सीधे सीधा शुद्ध होता है बर्तन, डी नंबर। अगला है ज्ञानोदय में प्रयुक्त संधि बताइए। ज्ञानोदय, देखो ओ की मात्रा आ गई है और ओ की मात्रा है, इसका मतलब आपका ये जो आपका है कौन से गुण संधि होगी, गुण संधि किसमें आती है? आपकी स्वर संधि में। इस प्रकार से आंसर राइट आपका ए हो जाएगा। ठीक है, अगला है कि कौन सा उपसर्ग आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है, अर्थात कि आचार के आगे हम लोग क्या लगा दें जिसका अर्थ आपका जुल्म निकले, अर्थात अत्याचार निकले, है ना। तो देखो अगर आचार के आगे हम यहाँ पर अति जोड़ दें, देखो अति धन आचार, अति धन आचार अर्थात अत्याचार, और अत्याचार का अर्थ क्या होता है? जुल्म होता है ना। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा भाई। ठीक है, सुधार लीजिए कमियां। चलिए अगला, अव्ययी भाव समास का एक उदाहरण आपका जो है यथाशक्ति। यथाशक्ति कैसा है? अव्ययी भाव है। और यथाशक्ति को अगर हम समास विग्रह कर दें तो क्या अर्थ निकलेगा बताइए भाई। यथा जो शक्ति की शक्ति के अनुसार छियालीस का सी नंबर आपका सही है, बिल्कुल सही है, सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट कर आपसे शब्द रचना के आधार पर बताइए कि कौन सा शब्द योग रूढ़ है। बताइए योग रूढ़ शब्द आपसे पूछा है, हमने बताया था शब्द तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है रूढ़ शब्द, फिर एक होता है आपका यौगिक शब्द, दूसरा होता है योग रूढ़। योग रूढ़ को हम लोग बहुब्रीहि बोलते हैं। अब यहाँ पर बहुब्रीहि आपको दिख गया होगा कौन सा, सही है बिल्कुल डी नंबर आपका जलज। ठीक है, जल से उत्पन्न हुआ कमल, देखते हैं कैसे निकलता है, हाँ ठीक, डी नंबर। चलिए अगला है भारतीय शब्द का बहुवचन। आपकी वीडियो एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था, वीडियो भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होता है? भारतीयों होता है। क्या होता है? भारतीयों। और कौन सा? अड़तालीस का ए नंबर सही है, ए नंबर आपका होगा भारतीयों। अगला है निम्न क्रियाओं, निम्न क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? निम्न क्रियाओं में कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? उनचास का जवाब दीजिए भाई। देखो अनुकरणात्मक कह सकते हैं ऋणात्मक रूप से, कोई ऐसा अर्थ नहीं दिया गया, ऋणात्मक तरीके से अर्थ नहीं होना चाहिए। देखो कह सकते हैं जैसे फड़फड़ाना, मिन मीना, मिन मियाना, मिमियाना, हिन हिनाना, ये आपका कह सकते हैं किसी प्रकार से आपका ये आपका है, हैं ये का झुठलाना, झुठलाना यहाँ पर आपका अनुकरणात्मक नहीं है, अदर आपके यहाँ पर कह सकते हैं। इसका आंसर आपका यहाँ पर सी होगा, थोड़ा बहुत समझिएगा। चलिए अगला है कि निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा ऐसा वाक्य है जिसकी क्रिया कर्ता के लिंग के अनुसार ठीक नहीं है। अर्थात यहाँ पर जो आपकी क्रिया है वो कर्ता के लिंग के अनुसार ठीक नहीं है। जैसे आपका दिया ए नंबर कि राम आता है, बिल्कुल सही है, घोड़ा दौड़ता है, बिल्कुल सही है, सी नंबर, हाँ बिल्कुल सही है, सी नंबर। हाथी सोती है, हाथी सोता है, हमेशा होता है, हाथी सोता है, है ना, तो सी नंबर आपका यहाँ पर सही आ रहा है जवाब, बिल्कुल सही है, सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए इक्यावन नंबर, नीचे लिखे वाक्य में खाली स्थान को भाववाचक संज्ञा से पूरा कीजिए। अर्थात यहाँ पर आपको जो भरा जाएगा वो भाववाचक होगा। देखो यहाँ पर आपका दिया है आँखों, आँखों में क्या कैसे भाव, बालों, हंसी, अच्छा सही है, हँसी हो जाएगा, भर दें सी नंबर, हँसी हो जाएगा, ठीक है, हँसी मतलब कि उसका सारा सौंदर्य उसके हँसी में है, ठीक है, इस प्रकार से। देखो मुखमंडल की बात करें तो मुखमंडल के अंतर्गत सब कुछ आ जाता है। जैसे कि मान लीजिए गले के ऊपर के जितना भाग होता है उसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से। लेकिन आँखों में भी बहुत चीज़ें, मतलब कि मुख में भी बहुत ऐसी चीज़ें होती हैं, उसकी सुंदरता डिपेंड करती है। किसी की आँखों से सुंदरता होती है, किसी नाक से होती है, है ना, किसी मुख से होती है, तो इस प्रकार से अलग अलग बताना है। वैसे मुखमंडल आपका जो गर्दन होता है उसके ऊपर का भाग होता है मुखमंडल। चलिए सारंग का पर्यायवाची शब्द यहाँ पर पहले से बच्चों का जवाब आ चुका है। सारंग का पर्यायवाची क्या होता है? मोर होता है, ठीक है, मोर होता है, सी नंबर सही है। अगला है जो बहुत बातें करता हो, जो बहुत बातें करता हो। देखो बोलने वाला तो वाचाल होता है, है ना, लेकिन जो बहुत बातें करता है तो बातें करता है उसे बोलते हैं बहुभाषी। क्या बोलते हैं? बहुभाषी। सही जवाब है, बिल्कुल सही है, मतलब तैयारी हो चुकी है आपकी, बस सब सब्जेक्ट ऐसे ही बराबर कर लो तभी सिलेक्शन होगा भाई। सब सब्जेक्ट इसी प्रकार से बराबर कर लो। सुबह आपको यहाँ पर जीएस भी देते हैं, है ना। चलिए कानन का पर्यायवाची शब्द बताइए। कानन का पर्यायवाची, कानन का पर्यायवाची क्या होता है? कानन, तो कानन का हो जाएगा वन। देखो कानन के पर्यायवाची क्या होती है? वन भी होती है, जंगल भी होता है, अरण्य होता है, है ना, इस प्रकार के होते हैं। जंगल भी कह सकते हैं, गहन भी कह सकते हैं, तो सी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए अगला छप्पन नंबर का जवाब दीजिए। निम्न से सरल वाक्य बताइए। अब सरल वाक्य तो बता ही सकते हो, हम आपसे हमेशा कह रहे हैं सरल वाक्य और आपके मिश्र वाक्य, है ना, इनको पढ़ लीजिए, क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो देखो कह सकते हैं कि जो आपका मिश्रित वाक्य होता है, मिश्रित वाक्य, तो ये तो आपका यानी सरल वाक्य पूछा है और सरल वाक्य बिल्कुल सरल होगा, एक विधेय और विधेयक। अर्थात यहाँ पर आपका देखो जो आपका है राहुल धीरे धीरे लिखता है, ये बिल्कुल आपका यहाँ पर सरल वाक्य है। अदर कहीं में कहीं आपको परिवर्तन है, जैसे कि उसने कहा कि, कि आपको मिल गया और, है ना। देखो एक कह सकते हैं कि तीन वाक्य होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य। संयुक्त मतलब होता है जो मिलित हो, तो इसमें देखो दो वाक्य हो, ये आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। मिश्रित वाक्य क्या होता है, जैसे कि आपके मिश्रित वाक्य होते हैं उसमें क-, मिले होते हैं और दूसरे का संबंध होता है। यहाँ पर आपसे पूछा सरल, जो कि ऑप्शन राइट आपका बी है, ठीक है, सॉरी सी है, कि राहुल धीरे धीरे लिखता है, इसमें सरल वाक्य है, याद रखिएगा। चलिए सत्तावन नंबर का जवाब दीजिए। निम्नलिखित में से विराम चिन्ह नहीं है, विराम चिन्ह सत्तावन का जवाब विराम चिन्ह कौन नहीं है? देखो अल्प विराम आपने पढ़ा है, पूर्ण विराम भी पढ़ा है, निर्देशन चिन्ह पढ़ा है, अच्छा अवतरण, अवतरण आपका कह सकते हैं इसमें डी नंबर आपका हो जाएगा, सही है। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है, यहाँ पर अट्ठावन ही क्वेश्चन आते थे। कह रहा है पूत कपूत तो क्यों धन संचय और पूत सपूत तो क्यों धन संचय। अर्थात कह रहा है कि पुत्र अगर, पुत्र अगर कह सकते हैं अच्छा है तो धन संचय करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर पुत्र वही खराब निकल जाए तो धन करने की आवश्यकता होती है। वही चीज़ आपको बताया पूत और कपूत, अर्थात इसका भी अर्थ आपका कह सकते हैं बेटा होता है और इसका भी अर्थ होता है बेटा।
और आपके कह सकते हैं उसी शब्द का अर्थ आपका अलग अलग, मतलब शब्द आपके अलग अलग हैं, इसके अर्थ आपके एक ही हैं। ये आपके होता है अनुप्रास में, और अनुप्रास के होते हैं पांच प्रकार। पांच प्रकार में आपको होता है लटा अनुप्रास, तो लटा अनुप्रास में आपके वर्ड होते हैं, ठीक है। तो अट्ठावन का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। सही है, समझ में आ गया। तो जितने बच्चों ने लगभग सही किया है कमेंट कर सकते हैं। जो बच्चे नए हैं वो भी आप जवाब दीजिए कि हम आज नए भी थे, ठीक है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पर टेस्ट मिलेगा, लगभग आपको साढ़े आठ बजे यहाँ पर टेस्ट देना होगा, क्योंकि लगभग सभी चैनल में आपको रात नौ बजे यहाँ पर हिंदी टेस्ट चलने लगता है। तो आप लोग साढ़े आठ बजे लगभग आपको टेस्ट देना है, है ना, सही रहेगा। चलिए फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में। सभी के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।